Hello friends, welcome to Sonam fashion. Blouse का डिज़ाइन बनाने के लिए blouse के बैक पार्ट की लंबाई ली है 13.5 inch, shoulder 5.5 inch, arm hole 5.5 inch, सीना 11 इंच एंड कमर के लिए 10.5 इंच लिया है। गले की मार्किंग करेंगे। गले की चौड़ाई रखी हमने यहाँ पर 2.5 इंच, गले की लंबाई 10 इंच। एक लाइन ड्रॉ करेंगे। नीचे की साइड से गले की चौड़ाई हमने यहाँ पर 3 इंच रखी है। इसके बाद हम एक निशान लगाएंगे नीचे की तरफ 2 इंच पर। अब हमें गले को कुछ इस तरीके से शेप देना है। देखिए कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पर गले को शेप दिया है। इसके बाद हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। गले का हमारा जो अंदर का कपड़ा बचेगा उसे अभी हम साइड में कर लेंगे। डिजाइन बनाते टाइम हम उसका यूज करेंगे। मेन फैब्रिक पर भी इसकी कटिंग कर लेनी है हमें। इसे ओपन करेंगे। सबसे पहले हमें मेन फैब्रिक रखना है, उसके ऊपर अस्तर को रखकर हम अच्छे से पिन से सिक्योर कर लेंगे। अब हमें इसमें गले की साइड से नीचे तक एक सिलाई लगानी है। सिलाई हम यहाँ पर एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए लगाएंगे। इसके बाद हम इसमें छोटे छोटे से कट लगाएंगे ताकि हम इसे अच्छे से पलट सकें। कट लगाने के बाद देखिए हमें कुछ इस तरीके से अस्तर को अंदर की तरफ पलट देना है। इसे अच्छे से सेट कर लेंगे और इसमें एक सिलाई हम और लगाएंगे फिनिशिंग के लिए। ये कुछ इस तरीके से हमें कपड़े एंड अस्तर को अच्छे से संभालते जाना है और इस पर हम एक सिलाई लगा लेंगे। एक पार्ट हमारा बनके रेडी है। सेम इसी तरीके से हम दूसरे पार्ट में भी एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगाएंगे। हमने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग का यूज नहीं किया है, आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग का यूज भी कर सकते हैं। इसमें सिलाई लगा ली है हमने। इसमें भी हम छोटे छोटे से कट लगाएंगे और अस्तर को अंदर की तरफ पलट लेंगे कुछ इस तरीके से। Then इसमें भी हमें फिनिशिंग की सिलाई लगा लेनी है। हमने इसे डायरेक्ट कपड़े के ऊपर अस्तर को सिल के पलट दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर पाइपिंग भी बना सकते हैं।
तो देखिए कुछ इस तरीके से हमने दोनों पार्ट को रेडी कर लिया है। इसके बाद हम इसमें लेस लगाएंगे, सॉरी बैक टक्स लगाएंगे। तो उसके लिए हमें 4 इंच पर मार्क करना है और बैक टक्स की सिलाई लगानी है। सेम इसी तरीके से हम दूसरे पार्ट में भी बैक टक्स की सिलाई लगा लेंगे। अब हम इसमें लेस लगाएंगे। तो हमने यहाँ पर सबसे पहले गोल्डन कलर की लेस ली है और लेस को हम बिल्कुल किनारे किनारे इसमें लगाएंगे गले की तरफ से। लेस लगाते टाइम हमें लेस को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, बस हल्के हाथों से संभालते हुए लेस के ऊपर एक सिलाई लगानी है। लेस में एक सिलाई लगा ली है। इसके बाद हम इसमें एक सिलाई और लगा लेंगे। देखिए एक पार्ट में हमने लेस लगा ली है। सेम इसी तरीके से हमें दूसरे पार्ट में भी लेस को अटैच करना है। दोनों पार्ट में हमने लेस को अटैच कर लिया है। अब हमने यहाँ पर ये ब्लू कलर की लेस ली है समोसे वाली, और अब हम इस ब्लू कलर की लेस को थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए बीच में इस तरीके से अटैच करेंगे। देखिए हमने यहाँ पर लगभग हाफ इंच का गैप छोड़ा है और इसे हमें इस तरीके से अटैच करना है। इसमें दूसरे वाले पार्ट में भी हमें इसी तरीके से लेस को अटैच कर लेना है। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमने दोनों पार्ट में लेस को अटैच कर लिया है। इसे साइड में कर देंगे। इसके बाद ये जो हमने गले की कटिंग की थी इसमें हमने नीचे का पार्ट निकाल लेना है जहाँ से हमने गले की मार्किंग की थी। मेन फैब्रिक लिया हुआ है लगभग 6 इंच चौड़ा। इसे हम रखेंगे मेन फैब्रिक पर, एक सिलाई लगाएंगे। दूसरी साइड भी हमें इसे कुछ इस तरीके से रखते हुए एक सिलाई लगानी है। इसे पलट लेंगे। अस्तर को हमें नीचे की तरफ कर देना है और अब हम इसे हल्के हाथों से पकड़ते हुए इसमें छोटे छोटे से प्लेट्स बनाएंगे। कुछ इस तरीके से हमें इस पर प्लेट्स बनानी है।
सेम इसी तरीके से हमें पूरे कपड़े की प्लेट्स बना लेनी है अस्तर के ऊपर। इसी तरीके से हम इसमें दूसरी साइड भी प्लेट्स बनाएंगे। कपड़े को अच्छे से हमें संभालते जाना है और सेम इसी तरीके से प्लेट्स बना लेनी है। तो देखिए यहाँ पर हमने दोनों तरफ अच्छे से प्लेट्स बना ली हैं। इसके बाद blouse के दोनों पार्ट लेंगे और इसे कुछ इस तरीके से अच्छे से सेट करते हुए हमें रखना है। पिन से सिक्योर कर लेंगे। दोनों साइड से सबसे पहले हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि ये आगे पीछे या छोटा बड़ा ना हो, और इसे सिलाई लगाकर पक्का कर लेंगे। हमें इसे ऊपर और नीचे साइड दोनों साइड सिलाई से अच्छे से पक्का कर लेना है ताकि इसकी सिलाई ना निकले। देखिए कुछ इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। दूसरी साइड भी हम इसे सिलाई लगाकर पक्का कर लेंगे। अभी इसमें डोरी लगाना बाकी है, तो यहाँ पर हमने डोरी लगा ली है। blouse का फाइनल लुक कुछ इस तरीके से रेडी हुआ है। वीडियो पसंद आए तो मेक श्योर वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।